नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से NISA FOUNDATION पर और हाजिर है pashu parichar JET CUET 11 12th के लिए खास और शानदार दमदार और जानदार क्लास ANIMAL BREEDS। जैसा कि अपने पिछली दो क्लासों के अंदर बफेलो ब्रीड्स के बारे में चर्चा कर रहे हैं और अब जो नस्लें बच चुकी है उनकी अपन आगे बात करते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है क्लास को पूरी देखें और जितना हो सके उतना शेयर करें और कॉपी पेन लेके बैठो और नोट डाउन कर लो, क्योंकि जितनी भी चर्चा करेंगे सारी एग्जाम में छपने वाले सवालों की। और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, मैं आप सभी का होस्ट एंड दोस्त RAHUL YADAV। बात करते हैं आगे जो नस्लें हैं, अपने कल भैंस की तीन नस्लों के बारे में डिस्कस किया था, अब आगे जो नस्लें बच रही है उनके बारे में बात करते हैं। आगे जो भैंस की नस्ल आती है उसका नाम कौन सा है? नीली रावी। कौन सी है? नीली रावी। सर यहां पर नस्ल का नाम है नीली रावी। अब इसके बारे में क्या पढ़ना है, मैंने हर क्लास में आपसे कहा है कि वो कहां पैदा हुई है, दिखती कैसी है और उसके पूरे साल का दूध का उत्पादन कितना है, वो आपको याद करना है। सर हमें तो ये याद हो जाता है, चलो याद करते हैं। यहां देखो नीली रावी, यहां पर निकनेम, निकनेम का मतलब होता है इसको और किस नामों से जाना जाता है। जैसे घर पे तुम्हारे नाम होते हैं ना, कालू, सोनू, पीलू, जितने सारे नाम होते हैं, ऐसे ना भैंस के भी बहुत सारे नाम है। कौन सी भैंस के? यहां पर नाम है नीली रावी। एक कहानी तो आप ये समझो इसका नाम नीली रावी क्यों पड़ा है ना। सर हमें तो ये बताओ इसका नाम नीली रावी क्यों है, हमारे तो समझ में नहीं आ रही है, कोई नाम होता है। जब बिल्कुल सही बात है, नाम है। अब सुनना, ये नस्ल पंजाब के अंदर है ना, जो सतलज और जो रावी नदी है ना, उसके क्षेत्र के आसपास पाई जाती है। कहां पर? पंजाब का जो सतलज और जो रावी नदी का क्षेत्र है वहां पर ये नस्ल पाई जाती है और उन नदियों का पानी नीला होने के कारण इसका नाम नीली रावी पड़ गया। सर ये तो हमें याद हो गई। चलो अब बात करते हैं इसके अन्य नाम। अन्य नाम का मतलब इसके और कौन से नाम है? इसके दो ही नाम है, एक तो पंच कल्याणी और एक पंजाबी भैंस। सर पंजाबी भैंस, बिल्कुल सही सुना, पंजाबी भैंस और पंच कल्याणी ये दोनों किस नस्ल के नाम है? ये नाम है नीली रावी के। चलो अब अगर अपन बात करें तो जैसा कि मैंने कल आपको बताया था कि भारत की जो सबसे शानदार भैंस की नस्ल है वो कौन सी है? वो मुर्रा है। उस मुर्रा के बाद अगर भैंस की जो सबसे अच्छी, जो सबसे बढ़िया नस्ल है वो कौन सी आती है? वो नीली रावी आती है। उसके बाद मूल स्थान, मूल स्थान का मतलब ये है कि ये कहां पर पैदा हुई है या इसका ओरिजिन पैलेस या उत्पत्ति स्थान कौन सा है। चलो याद करते हैं। अभी मैंने आपको समझाया, बात है पंजाब राज्य कहां की, पंजाब राज्य के अंदर एक सतलज है ना, सतलज और रावी नदी का जो क्षेत्र है, किसका? सतलज और रावी नदी का जो क्षेत्र है वो इस नस्ल का ओरिजिन पैलेस है और इस नदियों का पानी नीला होने के कारण इसका नाम क्या पड़ गया? इसका नाम नीली रावी पड़ गया। सर हमें तो याद हो गया। इधर सुनो मेरी बात, पंजाब में सतलज और रावी नदी के आसपास का जो एरिया है ना, वो भैंस की नीली रावी का ओरिजिन पहले से मूल स्थान है। उसके बाद वितरण, वितरण की बात करें तो ये पाकिस्तान के साहिवाल क्षेत्र और भारत में पंजाब और हरियाणा के क्षेत्रों में ज्यादा पाई जाती है। वितरण का मतलब ये है कि मुख्य रूप से आसपास में कहां पाई जाती है, एक तो जो पाकिस्तान की जो टच में एरिया है वहां पर, इसके अलावा पंजाब हरियाणा का जो क्षेत्र है वहां पर ये नस्लें ज्यादा पाली जाती है। आगे बात करते हैं, सर आपने ये तो बता दिया कि पैदा कहां हुई थी, इसका क्या क्या नाम है, उसके बाद माने तो यहाँ बताओ क्या दिख की यान की है, दिखती कैसी है, इसकी क्या क्या वो विशेषता है जिसके कारण आप इसे पहचान सकते हो कि ये नीली रावी है। चलो बात करते हैं इसकी पहचान पर, शारीरिक विशेषता के ऊपर। और मेरा सभी से वापस रिक्वेस्ट है, क्लास को पूरा देखें और फिर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी। बात करते हैं विशेषता। अगर मैं विशेषता की बात कहूं तो सिंपल से बस हमें ये मतलब है कि सर ये नस्ल दिखती कैसी है, माने के ठा पड़े कि नीली रावी नस्ल है, तो चर्चा करते हैं। यहां पर बात करें तो वोल आंखें सफेद रंग की, इसकी आंखें थोड़ी आकार में बड़ी होती है और सफेद रंग की होती है, ठीक है, तो इन्हें वोल आईज कहा जाता है। तो आपसे पूछे कि वोल आंखें कैसी, वोल आंखें किस भैंस की मुख्य विशेषता है, वो है नीली रावी की। उसके बाद इसका सिर छोटा होता है, है ना, और आंखों के बीच से दबा हुआ, आगे थोड़ी दबी हुई होती है, सींग बहुत छोटे होते हैं और अत्यधिक कुंडलित, मतलब थोड़े घुमावदार होते हैं। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मेन बात इसकी ये कि इसकी आंखें वो आंखें थोड़ी आंखें आकार में बड़ी होती है और आंखों के बीच से दबा हुआ होता है इसका सिर, है ना, और आंखें सफेद रंग की होती है, सींग बहुत छोटे होते हैं। उसके बाद पशु मध्यम आकार का, मतलब ये ना तो भारी होती है ना हल्की है, ये मध्यम आकार की नस्ल है। और इसका सिर थोड़ा सा कैसा होता है, भारी, कैसा होता है, भारी होता है। उसके बाद इसके शरीर का रंग कैसा, काला या हल्का भूरा होता है। अब देखना मेरी बात, यहां पर काम की बात, इसके सिर पर, इसके चेहरे पर, इसके थूथन पर और इसके टांगों का निचला भाग और पूंछ का अंतिम छोर कैसा, सफेद होता है। याद कर लेना, इसके सिर पर, इसके चेहरे पर, इसके थूथन पर और इसके टांगों का निचला भाग और पूंछ का जो अंतिम भाग होता है वो कैसा होता है, सफेद होता है। दूसरी बात, इस भैंस की नीली रावी भैंस है ना, उसकी पूंछ जमीन को छूती हुई होती है। इस इतनी चर्चा में आपको मेन बात ये याद रखनी है कि इस नस्ल की आंखें कैसी होती है, वोल आइज, कैसी होती है, वोल आइज, और सफेद रंग की होती है। इसके सिर पर, इसके चेहरे पर, इसके टांगों का निचला भाग और इसके पूंछ का अंतिम छोर वो सफेद रंग का होता है। तीसरी बात, इस भैंस की जो नस्ल, इस नस्ल की जो भैंस होती है, है ना, उसकी पूंछ का जो अंतिम भाग होता है भूमि को छूता हुआ होता है। अयन सुविकसित, मतलब जो थन होते हैं ना वो सुविकसित होते हैं और जिस पर कभी-कभी गुलाबी रंग के धब्बे भी पाए जाते हैं, ठीक है। ये सब किसकी विशेषता है, नीली रावी। ये किसकी नस्ल है, भैंस की।
आंखें वोलाइज होती है, है ना, इसका सिर थोड़ा भारी होता है, ये शरीर में मध्यम आकार की होती है, इसकी पूंछ जमीन को छूती भी होती है, जिसका अंतिम छोर सफेद रंग का होता है और इसकी अयन पर या थन पर कभी कभी गुलाबी रंग के धब्बे देखे गए हैं। उसके बाद में आगे अपन बात करते हैं, बात करते हैं क्या बात करते हैं, बात है उपयोगिता, यूटिलिटी, मतलब ये पूरे ब्यावत में कितना दूध देती है और इसके दूध में फैट की मात्रा कितने परसेंट होती है। आप सभी को पता है कि दूध की कीमत फैट के ऊपर आधारित होती है। यहां पर अगर अपन सबसे पहले बात करें तो प्रथम आयु, सॉरी प्रथम ब्यावत की आयु, ये पहली बार 40 से 80 माह की उम्र में संतान पैदा करने योग्य हो जाती है। लगभग ये 40 महीने बाद, आप तो इतना याद करो, लगभग ये 40 महीने बाद है ना प्रथम ब्यावत, मतलब ये प्रथम बार संतान पैदा करने योग्य हो जाती है, ठीक है। उसके बाद ये पूरे अपने ब्यावत में, एक ब्यावत में 1500 से 1800 लीटर या 1500 से 1800 केजी के बीच दूध का उत्पादन करती है और इसके दूध में लगभग 8 से 10% फैट की मात्रा होती है। ये याद कर लेना कि जो नीली रावी नस्ल है वो सबसे पहली बार उसकी ब्यावत की आयु कितनी है, लगभग 40 महीने, और ये अपने पूरे ब्यावत में लगभग 1500 से 1800 लीटर या केजी के बीच ये दूध का उत्पादन करती है और इसके दूध में 8 से 10% फैट की मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा इसकी भार वजन की अपन बात करें तो इसमें जो मादा पशु है उनका वजन 400 से 450 केजी होता है और इसमें जो नर पशु होता है उसका वजन लगभग 580 से 600 केजी होता है, ठीक है। उसके बाद में आगे चर्चा करते हैं भैंस की अगली नस्ल जाफराबादी, जिसको मिनी एलिफेंट कहा जाता है। किसको? जाफराबादी। ये जाफराबादी भैंस की नस्ल है और इसको मिनी एलिफेंट कहा जाता है। मिनी एलिफेंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये भैंस की सबसे भारी नस्ल है, ये हाथी की तरह दिखती है। ये भैंस की सबसे भारी नस्ल है कौन सी? जाफराबादी। यहाँ पर अगली जो नस्ल है वो कौन सी है? वो जाफराबादी है। ये भारत की सबसे भारी, बिल्कुल आपने सही सुना, ये भारत की भैंस की सबसे भारी नस्ल है। इसके कारण इसको मिनी एलिफेंट कहा जाता है क्योंकि ये हाथी के समान दिखाई पड़ती है। और कम ब्यावत काल में, मतलब इसका ब्यावत काल थोड़ा छोटा होता है लेकिन उसमें ये सर्वाधिक दूध का उत्पादन करती है। सवाल को समझना, इसका जो दुग्ध काल है, जो ब्यावत काल है वो कम समय का होता है लेकिन ये कम समय में भी ज्यादा दूध का उत्पादन करती है। उसके बाद में दक्षिणी राजस्थान की प्रमुख नस्ल, मतलब अपने राजस्थान के अंदर बात करें तो अपने दक्षिण राजस्थान में इस नस्ल को मुख्य रूप से पाला जाता है। आपसे पूछे कि भैंस की जाफराबादी नस्ल को राजस्थान में मुख्यतः कहां पाला जाता है? दक्षिणी राजस्थान में। कहां पर बेटा जी? दक्षिणी राजस्थान में। उसके बाद मूल स्थान, मूल स्थान का मतलब ये ओरिजिन पैलेस या उत्पत्ति स्थान, कहां पर ये देखी गई, कहां पर ये पैदा हुई।
है ना। तो गुजरात का जिला है अमरेली, कौन सा? गुजरात के अमरेली जिले का जाफराबाद जो क्षेत्र है और जो गिर जंगल का क्षेत्र है वो इस नस्ल का मूल स्थान है। कौन कौन सा? गुजरात के अंदर क्षेत्र है जाफराबाद, कौन सा? जाफराबाद। और जो गिर जंगल है कौन सा? जाफराबाद। और जो गिर जंगल है जो काठियावाड़ क्षेत्र है वो भैंस की जाफराबादी नस्ल का मूल स्थान या ओरिजिन पहले से। तो मैंने क्या कहा, गुजरात का अमरेली जिला, उसमें जाफराबाद क्षेत्र और जो काठियावाड़ या जो गिर जंगल है वो इस नस्ल का मूल स्थान है। कौन सी का? जाफराबादी का, जिसे मिनी एलिफेंट कहा जाता है। और ये कम ब्यावत काल में सबसे ज्यादा दूध का उत्पादन करती है। आ रही बात समझ में? और इसको मुख्य रूप से दक्षिण राजस्थान में पाला जाता है। आगे बात करते हैं। अब आपने कहा सर ये तो भारी होती, कैसी होती है? तो हाथी के समान होती है, है ना। अभी दिखती कैसी होगी, हमारे तो टेंशन हो गई सर, हमें कैसे पता पड़ेगी तो जाफराबादी है और हमने तो उसको हाथी समझ लिया। तो चलो कोई ना, समझाता हूं आपको इसकी विशेषता। इसमें गलकंबल, आपने गायों के अंदर देखा होगा गर्दन के नीचे चमड़ी लटकती हुई होती है। आप सभी ने गायों के अंदर देखा होगा गर्दन के नीचे चमड़ी लटकती हुई होती है। तो स्पष्ट अगर अपन भैंस की बात करें तो भैंसों के अंदर सबसे ज्यादा ये कंडीशन, ये या स्पष्ट ये कंडीशन जाफराबादी में होती है, उसका गलकमल लटकता हुआ होता है, उपस्थित होता है। और ये भैंस की सबसे बड़ी और भारी नस्ल है। मतलब भैंस की जाफराबादी नस्ल में स्पष्ट रूप से गलकंबल पाया जाता है, उपस्थित होता है। और ये भैंस की सबसे बड़ी और सबसे भारी नस्ल है। यूं लगता है जैसे कोई ब्लैक फॉर्चुनर आ रही हो, है ना। ऐसे याद करना कि सर ब्लैक फॉर्चुनर होती है कौन सी? जाफराबादी, मतलब सबसे भारी और सबसे बड़ी नस्ल है। उसके बाद इसका रंग कैसा होता है? काला। इसका मस्तिष्क और सींग, मतलब इसका जो सिर होता है ना, वो माथा, वो भारी होता है। इसके सींग भी कैसे होते हैं? भारी। जब भाई साहब गाड़ी भारी है तो सींग भी, हॉर्न भी क्या होंगे, सॉरी लाइट भी क्या होगी, भारी होगी, ऐसे याद करो, है ना। इसका मस्तिष्क और सींग भारी होता है। उसके बाद इसके सींग गर्दन के दोनों ओर नीचे लटक कर, मतलब इसकी सींग है ना वो नीचे की ओर लटक कर और अंतिम सिरा इनका ऊपर से मुड़ा हुआ होता है। मतलब समझना कि इसकी सींग है ना वो गर्दन के दोनों ओर नीचे लटक जाते हैं और फिर इनका जो सींग का अंतिम सिरा ना वो वापस ऊपर की ओर मुड़ा हुआ होता है। इसमें अयन कैसे सुविकसित होते हैं और किस आकार के, कीप के आकार के थन होते हैं। ये याद कर लेना कि कीप के आकार के अयन या थन भैंस की कौन सी नस्ल के होते हैं, जाफराबादी के। दूसरी बात, इसके जो सींग है ना वो नीचे की तरफ लटक कर इनका अंतिम सिरा वापस ऊपर की ओर मुड़ जाता है और इनका सिर और सींग इसके भारी होते हैं और ये भैंस की सबसे बड़ी और भारी नस्ल है, है ना। और इसमें क्या पाया जाता है, गलकंबल पाया जाता है। आपने देखा होगा गर्दन के नीचे चमड़ी होती है लटकती हुई, ठीक है, वो कंडीशन। उसके बाद में अपन बात करें उपयोगिता। उपयोगिता का मतलब सर ये कितना दूध देती है, कितने इसके दूध, दूध में फैट की मात्रा होती है। अरे यार अभी याद कर लो, यही याद हो जाएगा।
देखो ये पहली बार कब आती है? 45 महीने की उम्र में। सर हमें तो याद हो गया कि जाफराबादी जो नस्ल है ना भैंस की, वो सबसे पहली बार किस उम्र में पशु को जन्म देती है, संतान को पैदा करती है? 45 माह की आयु में। और इसका जो पर ब्यावत, मतलब एक ब्यावत में लगभग ये 1000 से 1200 केजी या लीटर दूध का उत्पादन करती है, जिसमें वसा की मात्रा लगभग 7 से 9% होती है। सर ये पहली बार 45 महीने की उम्र में ब्याती है और इसके एक ब्यावत काल का जो दूध उत्पादन है वो लगभग 1000 से 1200 लीटर या प्रति केजी, सॉरी केजी में आता है पर ब्यावत का। और लगभग इसके दूध में जो फैट की मात्रा होती है ना, वसा की मात्रा, वो कितनी होती है? वो 7 से 9% होती है। और इसमें अब सर ये तो नस्ल बहुत भारी होती है, तो सर ब्लैक फॉर्च्यूनर है, गाड़ी बहुत बड़ी है, है ना। इसमें जो मादा पशु है ना उसका वजन लगभग 800 केजी होता है। कितना? 800 किलोग्राम। किसका वजन होता है? मादा पशु का। कौन सी नस्ल में? जाफराबादी में। और सो जो नर होता है ना, नर, उसका वजन 1000 केजी होता है। कितना होता है? 1000 केजी लगभग, ठीक है। आगे बात करते हैं उसके बाद में, आज ये दो ही नस्लें हैं, एक बार मैं वापस रिपीट कर देता हूं। अपने पड़ी भैंस की नीली रावी नस्ल, जिसका अन्य नाम क्या है? पंच कल्याणी और पंजाबी भैंस। सर हमें तो याद हो गया। और भारत में मुर्रा के बाद में सबसे अच्छी भैंस की नस्ल है। इसका नाम नीली रावी इसलिए पड़ा क्योंकि ये सतलज और रावी नदी के क्षेत्रों के आसपास पाई जाती है, जहां का पानी नीला है, इस कारण इसका नाम नीली रावी पड़ गया और इसी कारण इसको पंजाबी भैंस कहा जाता है। उसके बाद सर ये दिखती कैसी है, इसकी आंखें ना बड़ी बड़ी वॉल आईज होती है और इसके पूंछ का अंतिम छोर सफेद होता है और वो जमीन को छूता हुआ होता है और इसके अयन पर कभी कभी गुलाबी रंग के धब्बे पाए जाते हैं। उसके बाद ये पहली बार लगभग 40 महीने की उम्र में पशु को मतलब संतान को पैदा करती है और ये एक ब्यावत में 1500 से 1800 लीटर के बीच दूध का उत्पादन करती है। इसके दूध में लगभग 8 से 10% फैट की मात्रा होती है। उसके बाद जाफराबादी, ये तो सर भैंस की सबसे भारी और सबसे बड़ी नस्ल है, इस कारण इसको मिनी एलिफेंट मतलब छोटा हाथी कहा जाता है, ठीक है। ये राजस्थान के कौन से एरिया में, दक्षिणी राजस्थान में ज्यादा पाली जाती है और इसका ब्यावत जो दूध का वो कम दिनों का होता है, लेकिन उसमें दूध का उत्पादन ये ज्यादा करती है। उसके बाद ये गुजरात के जाफराबाद और गिर क्षेत्र के आसपास ये मतलब इसका ओरिजिन पहले से है। इसमें गल कंबल पाया जाता है और इसके सींग है ना नीचे लटक कर अंतिम सिरे से वापस ऊपर की ओर मुड़ जाते हैं और इसके थन कीप के आकार के होते हैं, इसमें गलकंबल पाया जाता है। भैंस की बड़ी और भारी नस्ल है। लगभग ये 45 महीने की उम्र में पहली बार ये संतान को पैदा करने योग्य हो जाती है और लगभग 1000 से 1200 केजी या लीटर पर ब्यावत दूध का उत्पादन करती है और इसके दूध में वसा की मात्रा लगभग 7 से 9%। बाकी जो भैंस की नस्लें बच गई वो अगली क्लास में अपन कंप्लीट कर लेंगे।
ठीक है, तो आपने आज जाफराबादी और भैंस की नीली रावी नस्ल के बारे में पढ़ा, इनको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेना। और देखो नस्लों में सिंपल सा सवाल आएगा कि ओरिजिन पैलेस कौन सा है, वो दिखती कैसी है, है ना, उसकी विशेषता पूछ लेगा, या वो कितना दूध देती है, उसमें वसा की मात्रा कितने परसेंट होती है, या वो पहली बार कब ब्याती है। चाहे आप जेट के स्टूडेंट हो, सीयूटी के, पशु परिचर के, इलेवंथ के, ट्वेल्थ के, सुपरवाइजर के, तमाम विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छी और शानदार क्लास है, क्योंकि पशु परिचर टेंथ लेवल की एग्जाम है, इसलिए उसमें इतना ज्यादा मैटर नहीं पूछा जाएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद। अगर आप नए स्टूडेंट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके जरूर बताएं क्लास कैसी लगी। और सभी मस्त रहो, अच्छे रहो और पढ़ाई करते रहो। जय हिंद, जय नेशनल।